Hey guys, welcome to officialSanik. So today we will discuss about the second positive hormone of plant. The name of the hormone is gibberellin. So gibberellin को डिस्कवर किसने किया था? जिब्रेलिन को डिस्कवर किया था ई कुरोसावा ने। जिब्रेलिन पहले इसकी स्टोरी क्या है डिस्कवर होने की, पहले एक बैकेने फुलिश सीडलिंग जिसको बोलते थे, एक डिजीज़ का नाम है बैकेने, जिसे फुलिश सीडलिंग बोलते हैं, वो होती थी राइस के प्लांट में, राइस के सीडलिंग्स में वो डिजीज़ होती थी, जो कि एक फंगस थी जिसका नाम था जिब्रेला फ्यूजिकुराई, वो उसको काउज करती थी राइस के प्लांट में। उसकी वजह से क्या होता था, या तो राइस की प्लांट के जो नोड्स इंटरनोड्स हैं उनकी लेंथ बहुत लंबी हो जाती थी प्लांट की, या तो बहुत ही वो ड्वार्फ रह जाते थे। तो उसके अंदर कोई ना कोई तो ऐसी चीज़ थी जिसकी वजह से वो लंबी, या तो उसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो जाती थी या तो ग्रोथ बहुत छोटी हो जाती थी। ये जो साइंटिस्ट थे ई क्यूरोसावा, तो इन्होंने क्या किया, जो हेल्दी, अ, सीड था, अ, राइस का, उसमें जिब्रेला फ्यूजिकुराई फंजाई को डाल दिया टेस्ट करने के लिए। तो उन्होंने देखा कि इसी फंगस की वजह से जो हेल्दी सीड है उसमें भी वो डिजीज़ काउज हो रही है। तो यही है, इसमें कुछ ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से या तो वो उन, अ, राइस का प्लांट बहुत छोटा रह रहा है, ड्वार्फ हो जा रहा है, या तो बहुत ही लंबा हो जा रहा है। तो इन्होंने निकाला उसका सोल्यूशन कि जिब्रेलिक सब्सटेंस है, जिब्रेलिक एक एक्टिव सब्सटेंस है जो इस फंगस में है, जिब्रेला फ्यूजिकुराई में, जो इस, अ, जो कि ये सब ड्वार्फनेस या फिर ग्रोथ उसकी प्लांट की करवा रहा है। तो इसी वजह से फिर जिब्रेलिन की खोज हुई। Now we discuss about the function of the gibberellin. Gibberellin hormones के क्या-क्या फंक्शन हैं जो कि पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। एक है इसका दो, मतलब ग्रोथ, ग्रोथ हैं, ग्रोथ करता है, इंटरनोडल ग्रोथ करता है, मतलब प्लांट की नोड्स की ग्रोथ करवाता है। या तो ये प्लांट को ड्वार्फ भी बना सकता है या इसकी वजह से प्लांट की ग्रोथ हाई भी हो सकती है। तो ये है जिब्रेलिन का काम। फिर है growth of aerial part. Aerial part यानी जैसे स्टेम, लीव्स या, अ, जो भी अदर पार्ट्स होते हैं उनकी ग्रोथ में भी ये हेल्प करता है। फिर है बॉल्टिंग। बॉल्टिंग क्या होता है, अ, मतलब जो भी रोजेट प्लांट होते हैं जैसे हेनबेन होता है या फिर रूट क्रॉप्स होती हैं जैसे रेडिश होती है, मूली होती है, तो उनमें जब जिब्रेलिन की सिंथेसिस होती है तो ये इनकी, अ, रोजेट प्लांट की भी इलोंगेशन करवा देता है, इसे कहते हैं बॉल्टिंग। फिर, अ, बॉल्टिंग होती है लो टेम्परेचर में और लंबे दिनों में। जब टेम्परेचर लो हो, लंबे दिन हो और उनको जिब्रेलिन दिया जाए तो उसकी वजह से जो रोजेट प्लांट या रूटेड प्लांट होते हैं उनकी लेंथ भी बढ़ जाती है। फिर है मैच्योरिटी। किसी भी प्लांट को मैच्योर बनाने के लिए या फिर सडनली जुवेनाइल स्टेज से मैच्योरिटी अचानक ही की जल्दी जल्दी हो जाए, टाइम ना लगे, तो वो भी जिब्रेलिन करवाता है प्लांट्स में। नेक्स्ट है डॉर्मेंसी। अब डॉर्मेंसी के, डॉर्मेंसी होती है कि जैसे नेचुरल जो प्रोसेस है जो सीड्स में हो रही है, प्लांट के लीव्स में हो रही है, स्टेम के इलोंगेशन हो रही है, वो रुक जाती है शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए, तो उस डॉर्मेंसी को ब्रेक करने के लिए भी जिब्रेलिन हेल्प करता है।
फिर है सीड जर्मिनेशन, सीड को जल्दी जल्दी जर्मिनेट करवाने के लिए भी जिब्रेलिन हेल्प करता है। फ्लावरिंग, फ्लावरिंग के लिए कि लॉन्ग डे वाले प्लांट्स होते हैं उनमें एक प्रोसेस होती है लंबी फ्लावरिंग होने की, लेकिन उसको शॉर्ट टाइम में ही फ्लावरिंग उनमें हो जाए तो वो भी जिब्रेलिन करवाता है। फिर है वर्नलाइजेशन। वर्नल, वर्नलाइजेशन क्या होती है? कुछ प्लांट होते हैं जिन उन जिन्हें लो टेम्परेचर चाहिए, चाहिए होता है फ्लावरिंग करने के लिए, लेकिन जिब्रेलिन की वजह से ये वाला जो प्रोसेस है जिब्रेलिन की वजह से वो रिप्लेस हो जाता है और कोई लो टेम्परेचर की ज़रूरत नहीं पड़ती है वर्नलाइजेशन के लिए, क्योंकि जिब्रेलिन वहाँ प्रेजेंट होता है। तो इसी तरह ये थे इसके function of gibberellin. So I hope you like my video. अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, सपोर्ट करिएगा चैनल को। Thank you very much.